हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप लोग? I hope आप लोग सभी मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, jharkhand academic council ने एक बड़ा ही अनाउंसमेंट कर दिया है, जिसमें 11th class के बच्चों के लिए अनाउंसमेंट किया गया है। jharkhand academic council के द्वारा एक बड़ा ही अनाउंसमेंट किया गया है, जिसमें 11th class के बच्चों के लिए बताया है कि आपका फॉर्म कब फिल होगा तथा एग्जाम कब होगा और कितने आवर्स का होगा। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि एग्ज़ाम आपका कब होगा और किस तरीका से एग्ज़ाम लिया जाएगा और क्या क्या पैटर्न इसमें चेंज हुआ है। अगर आप आर्ट्स साइंस कॉमर्स के बच्चे हैं, आप 11th में पढ़ते हैं, तो इस वीडियो को इग्नोर मत कीजिएगा, जरूर देखिएगा और एक लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, आपका जो आर्ट्स साइंस और कॉमर्स का जो पैटर्न है, यानी आपका जिस तरीका से एग्जाम होता था उसी तरीका से आपका एग्जाम होगा। यानी जो पैटर्न है, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं किया गया है। जो आपका मतलब पहले जो होता था, नेक्स्ट ईयर में जो एग्जाम हुआ था 50 नंबर का क्वेश्चन आता था, यानी आपका हिंदी है तो हिंदी का 50 नंबर का क्वेश्चन आता था और 50 क्वेश्चन ही आता था। उसी प्रकार यानी पैटर्न का कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया है, जो पैटर्न है पैटर्न वही रहेगा आपका। और रही बात दूसरा बात यह है कि आपका जो फॉर्म फिल करने का डेट अनाउंसमेंट आ गया है। फॉर्म फिल करने का डेट यही है कि आप 7 अक्टूबर 2020 से लेकर 4 नवंबर 2020 तक आप अपना फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आप अपने कॉलेज में जाकर, या आप +2 में पढ़ते हैं तो आप +2 में जाकर अपने स्कूल में फॉर्म को ऑनलाइन के द्वारा भर सकते हैं। तो कैसा लगा यह वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा तथा 11th class के बच्चों के पास इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा।